हेलो स्टूडेंट, आज हम लोग क्लास इलेवेंथ का मैथ चैप्टर ट्वेल्व का Three Dimensional Geometry exercise 12.2 का Question No. 3 देखेंगे। तो चलिए देखते हैं Question No. 3 का। 3 हम लोग का क्या कह रहा है, वेरीफाई द फॉलोइंग। हम लोग को चार पॉइंट दिए गए, ठीक है, this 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 and this are the vertices of a parallelogram. देखिए हम लोग को चार पॉइंट दिया गया है, कह रहा है ये चार जो पॉइंट है ये parallelogram का क्या है, वर्टिसेस है। तो चलिए देखते हैं हम लोग कैसे प-, पता करेंगे। ये यहाँ ए है तो सबसे पहले इसको हम लोग लिख लेते हैं, ये कितना हो जाएगा minus one comma two comma one. फिर ये क्या हो जाएगा, ये B one comma minus two comma five, और ये हम लोग का क्या हो जाएगा C four comma minus seven comma eight, और ये हम लोग का हो जाएगा two comma minus three comma four. अब देखिए parallelogram क्या होता है, ए बी किसके इक्वल होगा, सी डी के, और ए डी किसके इक्वल होगा, बी सी के। तो चलिए हम लोग इसको दिखा देते हैं। सबसे पहले दो पॉइंट ले लेंगे, ए और बी। इसको मैं ऐसा करके दिखा रहा हूँ ताकि आपको इन दोनों को ना, इसको और इसको ना, ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो, फॉर्मूला में पुट करने में कोई दिक्कत ना हो, इसलिए मैं आपको ऐसे करके बता दे रहा हूँ। ए बी इक्वल टू क्या हो जाएगा हम लोग का, यहाँ पे देखेंगे तो फॉर्मूला, सबसे पहले आप फॉर्मूला ही लिखिएगा, X two minus X one का whole square plus Y two minus Y one का whole square plus Z two minus Z one का होल स्क्वायर। तो क्या हो जाएगा हम लोग का, एक्स टू कितना वन माइनस आई, एक्स टू कितना है वन माइनस एक्स वन कितना हम लोग का माइनस वन, तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस, इसका whole square plus Y two कितना हम लोग का माइनस टू, वाई वन कितना है टू, इसका होल स्क्वायर प्लस, अब फिर यहाँ पे क्या हो जाएगा जेड टू कितना है, जेड टू हम लोग का फाइव है, माइनस जेड वन कितना है वन, इसका होल स्क्वायर। अब देखेंगे इसको ये कितना आ जाएगा हम लोग का, ए बी ए बी लिख, लिखते जाते हैं, यहाँ पे क्या आ जाएगा टू का स्क्वायर प्लस यहाँ पे क्या आ जाएगा माइनस टू माइनस टू क्या आ जाएगा माइनस फोर का स्क्वायर प्लस यहाँ पे क्या आ जाएगा फाइव में वन माइनस करेंगे तो फोर, तो फोर का स्क्वायर। तो ए बी इक्वल टू हम लोग को कितना आ गया, अब देखेंगे यहाँ पे टू का स्क्वायर फोर प्लस यहाँ पे फोर का स्क्वायर सिक्सटीन, फोर का स्क्वायर सिक्सटीन, ये कितना हो जाएगा हम लोग का, इसको सॉल्व करेंगे तो हम लोग इन, इन सबको अगर ऐड करेंगे कितना आ जाएगा थर्टी सिक्स आ जाएगा। थर्टी सिक्स को हम लोग कैसे लिख सकते हैं, इसको हम लोग six into six into six ना, रूट के अंदर सिक्स इंटू सिक्स लिख सकते हैं। तो ए बी इक्वल टू क्या आ जाएगा, देखिए पेयर में तो सिक्स बाहर आ जाएगा, ये हम लोग का आ गया ए बी। ए बी आ गया, अब हम लोग क्या निकालेंगे सी डी। देखिए ये इसके इक्वल आता है कि नहीं, तो चलिए देखते हैं। ये पॉइंट हम लोग का सी, ये पॉइंट हम लोग डी लेते हैं। सी कितना हो जाएगा हम लोग का four comma minus four comma minus seven comma eight, ये कितना हो जाएगा, डी क्या हो जाएगा हम लोग का two comma two comma minus three comma four. अब चलिए यहाँ पे देखेंगे, अब यहाँ से फिर हम लोग क्या करेंगे सी डी ले लेंगे। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा हम लोग का, फिर से फॉर्मूला लिख दे रहे हैं X two minus X one का whole square plus Y two minus Y one का whole square plus Z two minus Z one का होल स्क्वायर। अब यहाँ पे देखेंगे क्या होगा, एक्स टू कितना हो जाएगा टू माइनस एक्स वन कितना हो जाएगा फोर, इसका क्या हो जाएगा whole square plus y two कितना हो जाएगा minus three minus y one कितना हो जाएगा माइनस सेवन, तो यहाँ पे माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस हो जाएगा, इसका whole square plus z two कितना हो जाएगा फोर, जेड वन कितना हो जाएगा एट, तो इसका होल स्क्वायर। आप देखेंगे आगे क्या करेंगे, अब हम लोग यहाँ पे देखेंगे, यहाँ पे फोर में से टू माइनस करेंगे तो टू बचेगा, लेकिन यहाँ पे माइनस आएगा, क्यों? क्योंकि फोर बड़ा है, फोर के पहले माइनस साइन है, इस टू माइनस टू का स्क्वायर हो जाएगा, प्लस यहाँ पे क्या आ जाएगा माइनस प्लस है, माइनस प्लस रहता है तो माइनस करते हैं, सेवन में थ्री माइनस करेंगे तो फोर आ जाएगा, तो फोर का स्क्वायर प्लस यहाँ पे कितना हो जाएगा, यहाँ पे माइनस फोर का स्क्वायर हो जाएगा। चलिए अब फिर हम लोग देखते हैं यहाँ पे माइनस टू का स्क्वायर फोर हो जाएगा, फोर का स्क्वायर सिक्सटीन प्लस यहाँ पे माइनस फोर का स्क्वायर सिक्सटीन हो जाएगा। मैंने आपको बताया है कि जैस जैसे ही हम लोग क्या करते हैं, देखिए माइनस रहता है स्क्वायर रहता है तो हट जाता है, ये कितना हो जाएगा, हम लोग यहाँ पे देखेंगे तो ये कितना सोलह सोलह बत्तीस और ये छत्तीस, इसको हम लोग कैसे लिख सकते हैं सिक्स इंटू सिक्स। आप तो सी सी डी इक्वल टू कितना है देखिए सिक्स का पेयर तो सिक्स क्या आ जाएगा बाहर आ जाएगा, तो हम लोग का देखिए क्या आ गया ए बी किसके इक्वल आ गया, सी डी इक्वल इक्वल आ गया। अब हम लोग किसको देखेंगे, ए डी इक्वल है कि नहीं किसके, बी सी के, तो हम लोग यहाँ पे ले लेंगे, सबसे पहले हम लोग यहाँ पे ले लेंगे बी पॉइंट और यहाँ पे ये क्या हो जाएगा सी पॉइंट। तो बी क्या है हम लोग का one comma minus two comma five और सी क्या है हम लोग का four comma minus seven comma eight. अब यहाँ पे बी सी लिखेंगे इक्वल टू क्या आ जाएगा हम लोग का फॉर्मूला, सबसे पहले x two minus x one, x two minus x one का whole square plus y two minus y one का whole square plus z two minus z one का होल स्क्वायर। अब हम लोग क्या करेंगे आगे देखते हैं, हम लोग का बी सी कितना आ जाएगा हम लोग का यहाँ पे एक्स टू कितना हो जाएगा फोर माइनस यहाँ पे एक्स वन कितना हो जाएगा वन, इसका whole square plus y two कितना आ जाएगा minus seven minus y one कितना हो जाएगा देखिए माइनस टू तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा टू, इसका whole square plus z two कितना एट माइनस जेड वन कितना है फाइव, तो इसका होल स्क्वायर। अब इसको सॉल्व करेंगे तो क्या आ जाएगा हम लोग का, देखिए फोर में वन माइनस करेंगे थ्री, तो थ्री का स्क्वायर प्लस यहाँ पे क्या आ जाएगा माइनस प्लस माइनस करेंगे सेवन में टू माइनस करेंगे तो फाइव आएगा, लेकिन सेवन बड़ा सेवन के पहले माइनस साइन इसलिए यहाँ पे माइनस लगेगा, इसका इसका स्क्वायर हो जाएगा प्लस एट में फाइव माइनस करेंगे थ्री, इसका स्क्वायर हो जाएगा। अब बी सी इक्वल टू क्या आ जाएगा हम लोग का थ्री का square nine plus minus five का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव प्लस थ्री का स्क्वायर नाइन। अब बी सी इक्वल टू क्या हो जाएगा देखिए ये कितना होगा नौ नौ अट्ठारह प्लस पच्चीस, इसको थोड़ा सा सॉल्व करेंगे कितना आएगा हम लोग इसको सॉल्व करेंगे तो फोर्टी थ्री आएगा, ऐड कर देंगे तो ठीक है कितना आ जाएगा फोर्टी थ्री आ जाएगा। अब हम लोग आगे देखेंगे, अब हम लोग क्या करेंगे देखिए हम लोग ने बी सी निकाला, ए डी, ए डी निकालेंगे तो कैसे निकालेंगे ए डी, फिर से मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ क्या है। ए, ए पॉइंट हम लोग कितना है minus one comma two comma one और डी पॉइंट हम लोग का क्या है two comma minus three comma four. अब इसको हम लोग क्या करेंगे सॉल्व करें। चलिए अभी हम लोग यहाँ पे लिख देंगे ए डी इक्वल टू हम लोग का क्या होगा फॉर्मूला, सबसे पहले फॉर्मूला लिखेंगे x two minus x one का whole square plus y two minus y one का whole square plus z two minus z one का होल स्क्वायर। अब हम लोग के यहाँ पे क्या हो जाएगा हम लोग देखेंगे एक्स टू कितना है टू एक्स वन कितना हम लोग का माइनस वन, तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, यहाँ इस, इसका whole square plus Y two कितना है माइनस थ्री, माइनस फार्मूला का वाई वन कितना है टू, इनका क्या हो जाएगा whole square plus Z two कितना है फोर माइनस जेड वन कितना है वन, इसका होल स्क्वायर। अब हम लोग क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे। तो चलिए देखते हैं हम लोग का एडी क्या आता है। अब हम आगे सॉल्व करेंगे, क्या हो जाएगा यहाँ पे टू और वन थ्री का स्क्वायर, यहाँ पे माइनस माइनस है तो माइनस लिख के ऐड कर देंगे तो कितना आ जाएगा माइनस फाइव का स्क्वायर प्लस यहाँ पे फोर में वन माइनस करेंगे तो थ्री का स्क्वायर। अब ये ए डी इक्वल टू क्या आ जाएगा हम लोग का, देखेंगे यहाँ पे थ्री का स्क्वायर नाइन प्लस फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी माइनस फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव, यहाँ पे थ्री का स्क्वायर नाइन। फिर से हम लोग का देखिए क्या हो जाएगा यहाँ पे, ये नाइन और नाइन और नाइन एटीन हो जाएगा प्लस ट्वेंटी फाइव। इसको फिर से हम लोग अगर ऐड करेंगे तो कितना आ जाएगा, हम लोग ने अभी ऐड किया था फोर्टी थ्री आ जाएगा। तो हम लोग यहाँ पे देख सकते हैं हम लोग का ए डी किसके इक्वल आया है, बी सी के इक्वल है। तो हम लोग यहाँ पे लिख सकते हैं जो ए बी इक्वल है हम लोग का, ए बी किसके इक्वल है, ए बी किसके इक्वल है, ए बी हम लोग का सी डी के इक्वल आया, कितना आया है सिक्स आया है। और यहाँ पे हम लोग का बी सी, बी सी किसके इक्वल आया हम लोग का ए डी के इक्वल आया, कितना है रूट फोर्टी थ्री आया है। तो हम लोग यहाँ पे लिख देंगे so their points, so their points are किसका वर्टिस हो गया, वर्टिसेस ऑफ parallelogram, ठीक है। ये हम लोग का क्या हो जाएगा parallelogram, ये हम लोग का आंसर हो जाएगा। सो स्टूडेंट वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.